इस्राइल हमास युद्ध के बीच लेबनान का हिजबुल्ला अब इस्राइल के लिए हमास से भी ज्यादा बड़ी मुसीबत बन गया है दरसल सबसे पहले जून 2024 के महिने में हिजबुल्ला ने अपना एक जासू सी ड्रोन उत्तरी इस्राइल में भीचा था ये ड्रोन इस्राइली सीना के तमाम सम्विदंशील से ने अड़ों, हतियार कारखानों और एयर डिफेंस की खूफिया जानकारी रिकॉर्ड करके वापस लिबनान लोट गया था और इसके बाद जुलाई 2024 में भी हिजबुल्ला ने एक ऐसा ही जासू सी ड्रोन उत्तरी इस्राइल में भीचा था जिसने इस्राइल के कई बड़े राज जान लिये थे और इसके बाद हिजबुल्ला ने ताल ठोक कर कहा था कि वो इस जानकारी के आधार पर इसराइल के भीतर कहीं भी सीधा और सटी खमला कर सकता है लेकिन अब इश्बुल्ला ने एक ऐसा दावा किया है जिससे इसराइली पीम बिंजामिन नेतन्याहू की रातों की नी दोड़ी हुई है दरसल इसराइली नीज जेंसी इसराइल हायोम ने अपने एक रिपोर्ट में दावा किया है कि संदिक्ड ड्रोन ने उतरी इसराइल में घुसपैट की और सीसेरा में बने पीम नेतन्याहू के घर का वीडियो रिकॉड कर लिया नीज इजेंसी की मताबिक आम तोर पर नेतन्याहू और उनका परिवार अपना वीकेंड सीसेरा में बने अपनी निजी आवास पर गुजारते हैं जो हाइफा के दक्षिर में करीब 37 किलोमीटर की दूरी पर है ये इलाका भूमदे सागर तट के पास है इस्राइल हायूम के मताबिक सीसेरा में शुकरवार को इस्राइली नौसेना के एक मिसाइली जहाच को एक संदिक्द ड्रोन के मंडराने के मद्दे नज़र तैनात किया गया था इस्राइल हायूम का कहना है कि ऐसा शक है कि इस ड्रोन को हिजबुला द्वारा नेतन्याहूं की घर का वीडियो बनाने के लिए लौंच किया गया था यहां तक कि यह ड्रोन मिसाइल जहाच के रडार में भी चिननेत हुआ था लेकिन अन्य कंट्रोल सिस्टम इसे पकड़ नहीं पाए थे और अलर्ट के बावजूद जब लड़ाकु जेट्स को उस इलाके में भेजा गया तो यह जेट्स ड्रोन का पता नहीं लगा पाई अलांकि इस्राइली सेना को शक है कि यह जूटा अलाम हो सकता है क्योंकि कई बार रडार सिस्टम जूटा अलाम जारी करता है यहां तकि चिडियों के जुन के गुजरने पर भी यह अलार्म बज़ उटता है अलांकि इस्राइली सेना ने हिजबुला द्वारा किसी छूटे ड्रोन को लांच करने की संभावना से इंकार नहीं किया है लेकिन नेतन्याहू के दफ्तर ने अपने बयान में कह दिया है कि वो एक फॉल्स अलारम था उस वक्त पीम घर में नहीं थे आपको बता दे कि पिछली बार जब हिजबुला ने इस्राइली सेना अड़े का वीडियो रिकॉर्ड किया था तो तब उसने वोट्दो ड्रोन का इस्समाल किया था और इस ड्रोन ने उतरी इस्राइल के बेहद ही समविदनशील और महत्वपुन धाचो का वीडियो रिकॉर्ड कर लिया था वह इस्राइली मीडिया हाउस सहारेट्स ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि इस्राइल इरान और हिजबुला के खत्रे को देखते हुए हाई अलर्ट पर है और एक वक्त पर इस्राइल अंदर आश्रे समुदाय का एक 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 रत हिस्सा था उस वक्त यहां पर नियमित रूप से विमाना रहे थे और लोगों के आवजा ही हो रही थी हालंकि अब यह हकीकत बदल चुकी है और यह एक तरीके से गिर गया है हाँ